हम निकल गए हैं सोमनाथ मंदिर को देखने के लिए। स्टेशन पे बच्चे मस्ती कर रहे हैं। हम सोमनाथ पहुँच गए हैं। हमने ये कमरे में से व्यू लिया है जहाँ पर हम ठहरे थे। वहाँ दूर पर देखने पर लग रहा है कि हम खेतों को देख रहे हैं, लेकिन वहाँ ध्यान से देखने में पता चलता है कि वहाँ पर दूर दूर तक समुद्र फैला हुआ है। फिर हम फ्रेश होके, तैयार होके अच्छे से फिर से निकल गए सोमनाथ मंदिर को देखने के लिए। लेकिन सोमनाथ मंदिर में फ़ोन अलाउ नहीं है तो वहाँ की वीडियो हम बना नहीं सके। हमने आसपास की वीडियो बनाई थी। यहाँ पर लक्ष्मी नारायण मंदिर है और ये चौराहा है, उसके सामने ही चारों तरफ़ लोगों की भीड़ है। सोमनाथ मंदिर को देख के आने के बाद में हमें जोरों की भूख लगी थी। फिर हमने किया सांभर डोसे का नाश्ता। यहाँ पर वैशु भी मेरे को परेशान कर रहा था। फिर हम सबने मिल के डोसा सांभर खाया और जलेबी फाफड़ा भी खाया था, लेकिन उसकी वीडियो नहीं बन पाई है। यहाँ वैशु को मैं खाना खिला रही हूँ, वो परेशान कर रहा है। फिर हम वहाँ से निकले। सोमनाथ मंदिर के पास ही एक समुद्र है, उधर की साइड में दो शिवलिंग है, वहाँ पर लोगों की भीड़ लगी हुई है। हम भी वहाँ पे पहुँच जाते हैं। फिर यहाँ पर ये सब लोग आगे जा रहे हैं, मैं पीछे से पूरे समुद्र की नज़ारे देख रही हूँ। यहाँ पे उठती हुई लहरें, लोगों की भीड़, यहाँ पर शिवलिंग जहाँ पर कि लोग उसका जलाभिषेक कर रहे हैं। दूर एक पुराना ना जहाज़ पड़ा है जो कि उसको जंग लग गई थी। फिर यहाँ से चलते हुए ये पत्थरों को देख रही थी मैं कि कितना पानी के मार से इसकी हालत ऐसी हो गई है। आकाश अंदर चले गए हैं वैश्विक को लेके समुद्र में। वहाँ पर सब अपने अपने हाथ मुँह धोते हैं। माना जाता है कि ये ऐसा करना सब करते हैं तो हम भी चल दिए थे वहाँ पर। ये दूर दूर तक पानी का मंजर देख के हमें बहुत सुकून मिल रहा था। हम सबने वहाँ पर खूब enjoy किया। फिर मैं भी आकाश को कैमरा देख के खुद भी चली गई समुद्र में enjoy करने के लिए। वहाँ पर दूर दूर तक लहरें उठ रही है, डर भी लग रहा था, फिसलन बहुत ज़्यादा थी। तो यहाँ पर देखो भैया का बच्चा गिर गया था वहाँ पे। फिर दूर, फिर हम यहाँ पर उनको संभाल के लेके आए। मैंने अपनी लाइफ में पहली बार सीप में से ऐसे रियल मोती निकलते हुए देखा है। फिर हमने सोचा क्यों ना हम भी ऐसा ट्राई करें। फिर हमने भी भैया को बोला कि भैया हमारे लिए भी दो निकाल दीजिए, हम भी ट्राई करते हैं। हमने भी दो मोती उसमें से ले लिए थे। मैं उनको देख रही थी कि ये रियल मोती है या कि नहीं है। फिर हम वहाँ से निकल गए। फिर वहाँ पर सड़क के किनारे पे रंग बिरंगे जहाज़ पानी में खड़े हुए थे। बदबू तो इतनी थी मछलियों की कि क्या बताऊँ मैं। मैंने अपनी नाक बंद करके ये वीडियो बनाया था। इतने सुंदर लग रहा था ये व्यू, जहाज़ ही जहाज़, वो भी रंग बिरंगे बड़े बड़े जहाज़। फिर उसके बाद में हम निकले भालका तीर्थ मंदिर पर। हम सबने वहाँ पर दर्शन किए। ऐसा माना जाता है कि भालका तीर्थ मंदिर में श्री कृष्ण जो थे उनके यहाँ पर बाण लगकर मृत्यु हुई थी। ये ये वही पेड़ है जहाँ जिसके नीचे भगवान जी सो रहे थे, तब उनके तीर लगा था और उनके प्राण त्याग दिए थे उन्होंने। यहाँ पर ये बच्चे <laughs> समुद्र में नहा कर आए थे तो गीले थे। यहाँ पर मस्ती कर रहे हैं अपने आकाश, यहाँ पर उनकी फ़ोटो वीडियो बना रहे हैं। मैं भी अपनी वीडियो बनाने में लग गई थी। मैं कुछ तो व्यू ले लें ताकि हमें भी पता चले कि हम यहाँ आए थे।
इसके बाद में मैंने थोड़ी हाथ जोड़े पे <laughs> भगवान जी के दर्शन करने के बाद फिर हम निकले बाहर। उसके बाहर एक कुंड था पानी का, जहाँ पे हम थोड़ी देर विश्राम किया। उसके जस्ट पास में एक और मंदिर था शिव जी का, फिर हम वहाँ पर भी गए। वहाँ पर भी हमने प्रसाद चढ़ाया, घंटी बजाई, भगवान के दर्शन किए। यहाँ पर भी जल अभिषेक हो रहा था। फिर हम इतने थक गए थे, गर्मी भी इतनी थी, हम सबने मिलकर गन्ने का जूस पिया। वैशु को <laughs> यहाँ पर गन्ने का जूस बहुत पसंद आया। फिर हम गए सूर्य मंदिर, वहीं त्रिवेणी संगम है एक, वहाँ पर ऊपर की साइड में सीढ़ियाँ चढ़ के एक सूर्य मंदिर है। वहाँ पर मंदिर में सारी प्रतिमाएँ ऐसी खंडित की हुई थी। वो लोग कह रहे थे कि ये जो मुग़ल आए थे उन्होंने ये सारी मूर्तियों को खंडित किया था। हमने इसके चारों तरफ देखा, यहाँ आप भी देख सकते हैं कि मूर्तियों का फेस, शरीर पूरा खंडित किया हुआ है। फिर हमने वापस थक गए, दिन दोपहर हो चुकी थी। फिर हम आए थे फिर से खाना खाने के लिए, पहले पेट पूजा फिर काम दूजा। फिर हमने यहाँ पे खाना अपना enjoy किया। फिर हम निकल गए अपने रूम पर और जाकर सो गए। शाम को जब हम वापस आए फ्रेश व्रेश होके अच्छे नए वापस कपड़े पहनकर, और फिर वहाँ पर नाइट शो के देखने के लिए गए। फिर वहाँ पर हमारा फ़ोन जमा कर लिया गया था, इसलिए हमने फिर आगे की वीडियो नहीं बना पाए। इसके बाद में एक दादी जी मिली थी जिन्होंने हमारे सिर पर तिलक लगाया है, उसको देखकर हम भी खुश हो रहे थे। फिर हमने आसपास में जो खिलौनों की शॉप थी वहाँ से कुछ बच्चों के लिए खिलौने खरीदे थे, बच्चे क्योंकि बहुत ज़्यादा जिद कर रहे थे। इसके बाद में हमें रात को फिर से भूख लगी थी और हमें जहाँ निकलना भी था, तो हमने वहाँ के प्रसादी वितरण हो रहा था, वहाँ पर लाइन में लगकर अपना प्रसाद किया। उसके बाद हम निकल गए वापस अपने जामनगर, अपने घर के लिए। यहाँ पर वैशु और परेशान कर रहे थे, यहाँ पर हम फिर से अपने ट्रेन में बैठ चुके।